नमस्कार, देवभूमि की खबरों के संगम अपना Uttarakhand में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस बड़ी सियासी खबर के साथ कि Uttarakhand के पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने कहा है कि वो विधानसभा चुनाव 2022 नहीं लड़ना चाहते। पार्टी में रहकर वो बीजेपी के लिए कार्य करना चाहते हैं। बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा को लिखे हुए पत्र में पूर्व सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत ने कहा कि वो बीजेपी और जनता के लिए कार्य करना चाहते हैं, इसलिए उन्हें आने वाला चुनाव नहीं लड़ाया जाए। बता दें कि त्रिवेंद्र सिंह रावत देहरादून की डोईवाला विधानसभा सीट से विधायक हैं। पौड़ी में पूर्व विधायक और वर्तमान नगर पालिका अध्यक्ष यशपाल बेनाम ने चौबट्टाखाल विधानसभा सीट से आने वाले विधानसभा चुनाव 2022 के लिए बीजेपी के टिकट से अपनी दावेदारी पेश कर दी है। पत्रकार वार्ता करते हुए नगर पालिका अध्यक्ष पौड़ी यशपाल बेनाम ने कहा कि अगर चौबट्टाखाल के वर्तमान विधायक और पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज प्रदेश की किसी अन्य सीट से चुनाव लड़ने का मन बनाते हैं तो वो चौबट्टाखाल विधानसभा सीट से बीजेपी के टिकट से चुनाव मैदान में उतरने के लिए तैयार हैं।
यही तो बीजेपी धोखा खा गई। बीजेपी में अगर इनको तवज्जो न देते तो आज ये हालत भी Uttarakhand की नहीं होती। अब जो 57 से अब देखो कितने पे आती है बीजेपी।
2022 में लगता है आपको बीजेपी वापस आई?
असंभव।
क्यों?
क्षेत्रीय विकास को देख के असंभव।
इसका नुकसान किसे होना देखने को मिलेगा?
नुकसान तो जनता को है जिन्होंने 5 साल से झेले।
पत्रकार वार्ता में मैंने एक बात कही है कि मैं चौबट्टा खाल से अपनी दावेदारी, मैंने जिलाध्यक्ष संपत सिंह रावत जी को अपनी दावेदारी का पत्र प्रस्तुत किया है। हालांकि मैं मानता हूं कि वहां से 2 बार के विधायक और वर्तमान में कैबिनेट मंत्री, जो कि जिनका एक बहुत बड़ा वजूद राजनीति में भी है, आध्यात्म में भी है, उनकी पर्सनैलिटी भी भरपूर है वो। तो मैंने चौबट्टा खाल से दावेदारी इसलिए प्रस्तुत की है क्योंकि मैं चाहता हूं कि सतपाल महाराज इस राज्य का नेतृत्व केंद्र में करें।
Uttarakhand में विधानसभा चुनाव नजदीक है, इसी को देखते हुए सभी राजनीतिक दल अपने अपने प्रत्याशियों की घोषणा कर रहे हैं। इसी बीच बीएसपी ने भी Uttarakhand में अपने प्रत्याशियों की लिस्ट जारी कर दी है, जिसमें गंगोत्री विधानसभा से बुद्धिलाल शाह, बद्रीनाथ से मुकेश कौशवाल, थराली से गीतेश कौशियाल का नाम भी शामिल है। ये लिस्ट आपकी स्क्रीन पर है।
नैनीताल पहुंची कांग्रेस की महिला प्रदेश अध्यक्ष और पूर्व विधायक सरिता आर्य और कांग्रेस से बीजेपी का दामन थामने वाले हेम आर्य दोनों का बीजेपी कार्यकर्ताओं ने स्वागत किया। इस दौरान सरिता आर्य और बीजेपी नेता हेम आर्य ने बीजेपी को भारी मतों से जिताने का संकल्प दोहराया। यहां बता दें कि कुछ दिन पहले ही महिला कांग्रेस अध्यक्ष और पूर्व विधायक सरिता आर्य और हेम आर्य ने कांग्रेस को अलविदा कर बीजेपी का दामन थामा था, जिसके चलते दोनों का बीजेपी मंडल अध्यक्ष आनंद बिष्ट ने फूल मालाओं से स्वागत किया है। Uttarakhand में विधानसभा चुनाव नजदीक है, ऐसे में तमाम राजनीतिक पार्टियां जनता से संपर्क साधने में जुट गई हैं। इसी बीच चुनाव आयोग ने केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री के साथ वर्चुअल बैठक की। इस बैठक के बाद चुनाव आयोग ने वर्तमान स्थिति को देखते हुए निर्देश जारी किए हैं, जिसके तहत चुनाव आयोग ने किसी भी तरह की पदयात्रा, रोड शो, साइकिल यात्रा पर 22 जनवरी तक प्रतिबंध लगा दिया है। दर्शकों, एक तरफ जहां केंद्र और प्रदेश की सरकार किसान की आय दोगुनी करने की बात करती है, वहीं धरातल पर स्थिति कुछ और ही है। किसानों के हित की बात करने वाली सरकार अब खुद ही किसानों के सवालों के घेरे में है। वहीं किसानों की समस्याओं को लेकर हमारे संवाददाता तौसीफ अली ने डाडा जलालपुर सहकारी समिति के एमडी अरुण कुमार से खास बातचीत की। क्या कुछ कहा एमडी अरुण कुमार ने, आप भी इसको सुनिए।
डबल इंजन की सरकार एक तरफ जहां किसान हितैषी की बात करती है, वहीं आज सरकार किसानों के सवालों के घेरे में खड़ी नजर आ रही है। इस वक्त हम मौजूद हैं भगवानपुर विधानसभा के डाडा जलालपुर गांव में, जहां पर जो है यूरिया खाद की किल्लत देखी नजर आ रही है। हालांकि जिला हरिद्वार में पूरी अगर बात करें तो इस वक्त किसान जो है बहुत ही बड़ी मुसीबत में है, क्योंकि गेहूं की किसान को इस वक्त जो है जो गेहूं की फसल है उसको इस वक्त यूरिया की खास ज़रूरत है, लेकिन यूरिया कहीं पूरे ज़िले में किसी भी सोसाइटी पर नज़र नहीं आ रहा है। आइए बात करते हैं डाडा जलालपुर सहकारी समिति के एमडी से कि आखिर कब से यहाँ जो है खाद नहीं है और क्या प्रक्रिया आगे खाद लाने की बनाई जा रही है। जी, जानना चाहेंगे आपसे कि यहाँ जो है इस सोसाइटी पे यहाँ कब से खाद नहीं है।
देखिए, हमारे यहाँ से 30 दिसंबर को यूरिया आया था, 2 गाड़ी, और साथ साथ ही वितरण हो गया था। किसानों की भरमार हो रही है इस टाइम, किसानों को खाद की अति आवश्यकता है और खाद के लिए हमने भी अपने उच्च अधिकारियों को संपर्क कर रखा है कि खाद जल्दी जल्दी भिजवाई जाए जिससे किसानों की पूर्ति करे जाए। लेकिन समस्या यह आ रही कि किसान को खाद जो लेते हैं वो अगर 2 कट्टों की जरूरत है वो 4 के मांगते हैं, फिर लड़ाई झगड़े होते हैं। अगर खाद की पूर्ति काफ़ी होती रहे बराबर जितने किसानों की डिमांड है तो फिर कुछ ना तो झगड़ा ना कुछ, झगड़े की संभावना सबसे ज़्यादा अधिक बनी रहती है हमारे साथ में, जिस कारण यहाँ पर भी झगड़ा हुआ है और हमारा उपकेंद्र सिकरोडा में वहाँ भी झगड़ा हुआ है।
बड़ी मुश्किल से अपने शांतिपूर्वक वितरण करा, जब जाकर ये स्थिति में सब सुधारी एक दिन में।
तो आखिर कारण क्या है? वो चार जो आप बता रहे हैं, जैसे कि चार कट्टे मांगते हैं जिसको दो की आवश्यकता है, दो दो कट्टों का वो क्या करते हैं?
जी जी जी। अब ये किसान हम समझ में नहीं आ रहा कि किसान इतना यूरिया क्यों इस्तेमाल करे, जब सरकार ने लिक्विड यूरिया, नैनो यूरिया भी बना दिया और उसका रिजल्ट भी सही बताया जा रहा, उसे लेने के लिए बिल्कुल कतरा रहे किसान। वो कहते कि हमें नहीं ये चाहिए, बिल्कुल हमें तो यूरिया वही चाहिए कट्टे वाला ही। तो करो तो क्या करे जी, किसान भी परेशान और हम भी परेशान।
जिस तरीके से अगर बात करें नैनो यूरिया की, तो कई किसानों से मेरी बात हुई है, उन्होंने कहा है कि ये पूरी तरीके से विफल है, खेत में जो है लगाने के बावजूद भी जो है ये खेत में काम नहीं कर रहा है, फसल गेहूं आज भी पीले के पीले खड़े हैं। तो चूंकि यूरिया खाद है, नाइट्रोजन पड़ने के बाद में गेहूं का रंग बदलता है, हरा गेहूं हो जाता है, लेकिन ये तो किसान इसको तो बिल्कुल फैल बता रहे हैं। और आगे की प्रक्रिया क्या है आपकी यूरिया मंगाने की?
देखो, मेरी तो ये एक राय है कि यूरिया जो हो, जैसे कि ऊपर से हमारे उच्च अधिकारियों ने बता, केंद्र सरकार ने भी बता, जो सहकारिता के केंद्र सरकार में सहकारिता मंत्री अमित शाह जी है कि जो इसका मेटेरियल विदेशों से आता उस कारण जो है यूरिया के दाम बढ़ते जा रहे हैं। और यो जो यूरिया नैनो यूरिया हमने यहाँ बनाया अपने हिंदुस्तान के अंदर, तो इसका जो मटेरियल है वो यहीं से मिलेगा और यहीं सस्ता रहेगा और इसका रिजल्ट भी एकदम तो साथ साथ मिलने का नहीं। अब इसे इस्तेमाल करेंगे आराम आराम से, कुछ पता जानकारी होगी इसकी, तो तब जाकर ये कामयाब होगा। अब किसान सोच रहे कि जैसे ये चल रहा था काम, ऐसे ये एकदम तुरंत ही ऐसे ही वो फ़ायदा देना शुरू, ऐसा तो होना मुश्किल है।
तो इनका कहना यह है कि कहीं ना कहीं नैनो यूरिया भी जो है किसानों के लिए एक मील का पत्थर साबित होगा और किसानों का हितकारी साबित होगा। लेकिन एक बार अगर देखें तो यहाँ पर जो है डबल इंजन की सरकार फैल होती नजर आ रही है। अपने साथी मुजम्मिल के साथ भगवानपुर से न्यूज़ वर्ल्ड के लिए मैं तौसीफ अली।
असर ये देखो कि मान लो टाइम से नहीं गिरता खाद तो कुछ फसल बचती भी। अब इसमें जब डंडी पड़ गई तब कैसे होगा?
क्या होगा, ये कुछ भी नहीं होता है।
कुछ भी नहीं होता, किसान वैसे मर गया। तो सरकार इसमें तो जब मानते ना, जब टाइम पर सरकार को जो है जिस चीज़ की जरूरत है जो सरकार को मिल जाता, किसान को मिल जाएगी, तो फिर सरकार को मानना भी हाँ सरकार हमारे हित में काम कर रही है। अब फसल जो होता है ये साल भर का खाने का अनाज है गरीब आदमी का, अरे इसी में जब ये होने का नहीं तो क्या मान लेगा कि सरकार हमारे हित में काम कर रही है।
अरे गरीब हो जाओ ठाडा।
दर्शकों, Uttarakhand की राजधानी में बेरोजगारी अब चुनावी मुद्दा बन गया है। लगातार Uttarakhand में बढ़ रही बेरोजगारी दर को लेकर परेशान युवा ने इस बार चुनाव में फैसला बदलने की बड़ी बात कही है। वहीं बढ़ती बेरोजगारी को लेकर युवाओं से खास बातचीत की देहरादून से हमारी संवाददाता निशी भाटिया ने। क्या है रही युवाओं की राय, आपको सुनवाते हैं।
बेरोजगारी, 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 ये एक अहम मुद्दा बन चुका है हर एक युवा का, हर एक बेरोजगार का, क्योंकि कहीं ना कहीं यही एक समस्या है जो इस वक्त चुनावी मुद्दा बन चुकी है। शायद यही मुद्दा एक सरकार को गिरा भी सकता है, एक सरकार को उठा भी सकता है। इसी चर्चा को लेकर आज हम इनसे बात करेंगे कि ये क्या चाहते हैं कि इस बार बेरोजगारी Uttarakhand प्रदेश में क्या है।
हाँ मैम, हम तो यही चाहते हैं कि जो भी पार्टी आए, चाहे वो बीजेपी हो, चाहे कांग्रेस हो, चाहे आम आदमी पार्टी हो, वो बेरोजगारी में काम करे। जो जनता इतनी बेरोजगार यहाँ फिर रही है उनको काम दे। हम ये नहीं कहते कि उनको सरकारी जॉब दे या सरकार उनको नियुक्त करे, मतलब इस तरह से कोई काम करे जो कि जो आम जनता जो बेरोजगार घूम रही है, युवा जो हमारे यहाँ के है कि जो बेरोजगार है बेचारे, उनको काम दिया जाए, चाहे वो किसी भी बेस पे हो। और इसके अलावा यह है कि जो हमने जो मोदी जी का जो चारा देख के जो भाजपा को हमने वोट दिया था, वो भाजपा से हमें उम्मीद नहीं थी, वो काम बिल्कुल नहीं हुआ है यहाँ पर। और जो भाजपा काम कर रही थी मोदी जी की सरकार में, मोदी जी ने जो यहाँ पर काम करा, कुछ उन्होंने अपने आदेश भी दिए, वो काम अभी तक पूरा भी नहीं हुआ है यहाँ पर।
आप अपने आसपास देखते हैं, रोज आप यहाँ ये गाड़ी चलाते हैं, तो आपको क्या लगता है कि इस वक्त Uttarakhand की राजधानी देहरादून में बेरोजगारी को लेकर क्या स्थिति बनी हुई है?
मैम, Uttarakhand में बेरोजगारी को लेकर बहुत बुरी हालत है इस टाइम पे। बेरोजगारी का मतलब ये है कि मतलब यहाँ पर आम आदमी तो कुछ कर ही नहीं सकता यहाँ पर। अगर वो थोड़ा सा ऊपर बढ़ना भी चाह रहा है तो सरकार हो गई या बड़े बड़े नेता हो गए, वो उनको अपना भी मतलब ऑलरेडी इसको दबा देते कि ये बंदा जो है काम ऊपर थोड़ा ऊपर बढ़ रहा है, काम कर रहा है, उसको नीचे दबा देते हैं वो। तो हम तो यही चाहते हैं कि Uttarakhand के अंदर ऐसी सरकार आए जो हम लोगों को, युवाओं को समझे और Uttarakhand के अंदर जो बेरोजगारी फैल रही है उसका थोड़ा समाधान लाए यहाँ पर।
आपके हिसाब से कौन सी है वो ऐसी सरकार जो सिर्फ बेरोजगारों पर सुनेगी?
मेरे हिसाब से तो इस टाइम मैम आम आदमी पार्टी, हम यही सोच रहे हैं कि इस बार जो है नया चेहरा लाए यहाँ पर आम आदमी पार्टी के लिए, तो हमने यही सोचा इस बार
तो अगर आम आदमी पार्टी की सरकार आती है तो सबसे पहले आपको लगता है कि वो बेरोजगारी को दूर करेंगी?
एक नया चेहरा आएगा, नया चेहरे को थोड़ा यूज़ भी करना चाहिए मैम। हमने कांग्रेस देखी है, कांग्रेस ने कुछ नहीं करा है, बीजेपी देखी है, बीजेपी ने कुछ नहीं करा है। अब आम आदमी पार्टी हमारे पे एक विकल्प ऐसा बना है, तीसरा जो विकल्प है आम आदमी पार्टी का, तो हम यही चाहते हैं कि हम आदमी पार्टी को लाए।
तो आपका ये मानना है कि आम आदमी पार्टी को आप चुनाव में जिताने वाले हैं जिससे कि वो बेरोजगारी पर ध्यान दे।
यस मैम, हम लोग आम आदमी पार्टी को ही वोट देंगे, जिससे कि वो एक हमारे पे विकल्प है जो आम आदमी पार्टी का, हम उसको ही वोट देंगे। नया चेहरा लाने का मतलब ये है कि हम उसको थोड़ा सा देखेंगे कि ये बेरोजगारी अपना यहाँ से जो Uttarakhand में जो बेरोजगारी फैल रही है उसको हटाए।
तो जैसा कि इन्होंने बताया कि ये भी आम आदमी पार्टी पर ही भरोसा कर रहे हैं कि किस तरीके से शायद वो कहीं ना कहीं इनकी बात सुन सकती है। और लोगों से जानते हैं कि इस तरीके की स्थिति बनी हुई है Uttarakhand की राजधानी में।
मैं श्रवण कुमार सभी मीडिया प्रभारी का हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूं। मैजिक चलाता हूं और जनता की सेवा करता हूं। इस कोरोना काल में सभी के काम चौपट हो गए और सरकार अंधी गुंगी बहरी हो गई। मैं 40 साल से टूरिस्ट को टैक्स दे रहा हूँ और गणेश जोशी जी की रोड पे चलता हूँ, जो हमारे विधायक है, प्रतिनिधि है, उनके पास कितनी बार चक्कर काटे, ना तो कॉलोनियों की रोड बनती है, ना आरटीआई सूचना के अधिकार में हिसाब मिलता है, ना जिला विधि प्राधिकरण में मिलता है। तनख्वाह सबको मिल रही है, जनता को खूब लूटा जा रहा है। तो ये बड़े दुर्भाग्य की बात है। माननीय मुख्यमंत्री को हमने कई बार प्रार्थना पत्र दिए, अपने डीएम डीआईजी को दिए, राज्यपाल को दिए, बचाई कौन है? जनता जनार्दन है, वोटर हमेशा वहीं खड़ा है और अधिकारी मीटिंग पे मीटिंग, मीटिंग पे मीटिंग, वोट पे वोट। तो जिस विधान विधि संविधान में 90 दिन का प्रावधान हो और 2-2 साल लगा दिए जाए, तो दुर्भाग्य है ऐसे पद पे बैठने वालों का। मैं श्रवण कुमार,
क्या लगता है आपको किसकी सरकार बनेगी?
सरकार किसी की भी बन जाए, वोटरों को तो काम करना है, पर कोई भी सरकार काम नहीं करती जनता के लिए। बस ये कहना मेरा।
बेरोजगारी को लेकर आप क्या कहेंगे?
बेरोजगारी यही है मैडम, एक दिन का माल 3 दिन में बिकता है, कोई मार्जिन नहीं है। बात यह है कि ये 34 रुपये केला पड़ा है और इसमें 40 रुपये बेचे कोई मतलब नहीं बनता है। इस टाइम खर्चा चलाना भी बहुत मुश्किल है, हर एक चीज़ मतलब कि सोच समझ के चलना पड़ता है तो भी पूरा नहीं होता है। ठीक है, रही बात कि यहाँ हम लोगों के लिए बहुत परेशानी होती है। यहाँ ठेली लगाने नहीं देते, पुलिस वाले बहुत मना करते हैं, मारते भी हैं। रही मारने के बाद यहाँ अभी खड़े हैं, अभी पुलिस वाले आएंगे फिर भागना पड़ेगा। हमारा कोई ठिकाना नहीं है। यहाँ 17 साल से हम यहाँ खड़े हैं, कभी भागते इधर लगाते कभी उधर लगाते, कोई हम लोग का ठिकाना नहीं है। हमारा कहना यही है कि हम लोग का एक मार्केट होना चाहिए जो जिसे हम लोग सुकून से अपना दुकानदारी कर सके, अपने घर वालों को, माँ बहन सबको, मतलब कि इन हम पढ़े लिखे तो है नहीं जो नौकरी करेंगे। हाँ, यही अपना मेहनत मजदूरी यही है, इसी में हम कमाते हैं, खाते हैं, जीते हैं।
कोरोना के बाद आपको क्या लगता है कि क्या आपके काम पर असर पड़ा है?
बहुत असर पड़ा है जी कोरोना के बाद। हमारा मतलब कि इसमें प्रॉफिट नाम का कोई चीज़ है ही नहीं। अभी दो महीने के बीच में हमारा 18-20 हज़ार रुपये घट गया। इसमें खर्चा चलाते चलाते घट गया पैसा। पैसे का मतलब कोई वो नहीं है। आपसे बताया ना, ये 34 रुपये अकेला पड़ा है, इस केले का 40 रुपये भी नहीं बिकता इस टाइम। एक दिन का माल 3 दिन में बेचना पड़ता है, वो खर्चा मेंटेनेंस नहीं होता इस टाइम। हमारा यही कहना है। ये जो है कि दुकानदारी सर्दियों में तो नहीं होती है, फिर भी असर बहुत पड़ा है कोरोना में, बहुत असर।
तो जैसे कि इन्होंने बताया कि बेरोजगारी की मार एक पढ़े लिखे पर नहीं बल्कि अनपढ़ लोगों पर भी बहुत ही गहरा असर इस बेरोजगारी का पड़ा है। कोरोना के बाद किस तरह से हर युवा, हर वर्ग के लोगों की नींव किस तरीके से हिली है, वो भी साफ इनके शब्दों में बयां हो रहा है कि किस तरीके की परिस्थिति से ये गुजर रहे हैं, किस तरह से अपनी दिनचर्या ये सब चला रहे हैं। और भी हम लोगों से बातचीत कर रहे हैं लगातार, और क्या है देहरादून की जनता का मूड, इस बात पर भी हम लगातार चर्चा, लगातार लोगों से संपर्क कर रहे हैं। Uttarakhand में बेरोजगारी का दर किस तरीके से बढ़ रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं पूरे अगर India की बात की जाए तो India में Uttarakhand का जो बेरोजगारी दर है वो अब टॉप पर आने की बिल्कुल संभावनाओं पर है। तो कहीं ना कहीं ये भी एक बहुत बड़ी परिस्थिति बन चुकी है। और कहीं ना कहीं ये भी देखा जा रहा है कि ये जो अब की बार बेरोजगारी का मुद्दा होने वाला है वो कहीं ना कहीं एक चुनावी मुद्दा भी बन सकता है। वो शायद एक ऐसा मुद्दा बन सकता है जो बीजेपी की सरकार गिरा भी सकता है और साथ ही साथ कांग्रेस की सरकार को उठा भी सकता है, या फिर Uttarakhand में जो तीसरा विकल्प बनकर उभर रहा है आम आदमी पार्टी का, उसकी भी कहीं ना कहीं संभावनाएं भी जताई जा सकती हैं। इसी के साथ मैं निशी भाटिया, कैमरामैन सचिन के साथ, नमस्कार।
Uttarakhand में विधानसभा के चुनाव नजदीक हैं, ऐसे में मंगलौर की जनता का राजनीतिक पार्टियों के प्रति क्या रुझान है, इसको लेकर हरिद्वार से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद अजीम ने जानी मंगलौर की जनता की राय। क्या कुछ कहा मंगलौर की जनता ने, आप भी सुनिए।
हम अभी मंगलौर विधानसभा के खेड़ा जट गांव में पहुंचे हैं, जहां पर बसपा प्रत्याशी सरवत करीम अंसारी जो है डोर टू डोर प्रचार कर रहे थे अपना। और यहां पर जो ग्राम प्रधान हैं और जिला पंचायत सदस्य हैं और किसान यूनियन के नेताओं ने उन्हें समर्थन दिया है। ग्राम प्रधान जी हमारे साथ मौजूद, क्या नाम है आपका?
राजू।
राजू जी।
गौरव कुमार।
सरवत करीम जी आए हैं, बसपा से प्रत्याशी है, किस तरह से समर्थन दे रहे हैं?
समर्थन बिल्कुल खुला दे रहे हैं जी। इन्होंने गांव के लिए विकास किया, एक तो हाई स्कूल दिया इन्होंने, चौड़ी सड़क दी जीटी रोड से इन्होंने, नहीं तो खेड़ा बहुत पिछड़ा गया था। और 80 लाख का काम ये जब मंत्री थे घेर में आकर घोषणा कर गए थे, वो उन्होंने काम किया था।
काम दिया है, काम के ऊपर इनको समर्थन दिया गया है। ये जिला पंचायत जी हमारे साथ मौजूद हैं, क्या नाम है आपका?
टोनी वर्मा जी।
टोनी वर्मा जी, किस तरह से समर्थन दे रहे हैं और क्यों दे रहे हैं?
देखो जी, काम बोलता है इंसान, और सरबत करीम अंसारी ऐसे शख्स हैं जो सभी को साथ लेकर चलने वाले हिंदू मुस्लिम को। इनकी राजनीति अलग है और जो मौजूदा विधायक रहे हैं उनकी राजनीति अलग है। इन्होंने जाटों के गाँव में गौशाला का निर्माण करवाया। हिंदू जो है हवन करने में थोड़ा वो रखता अपनी श्रद्धा, और आहुति भी दे कर गए। और जो यहाँ पिछड़ा क्षेत्र था, विकास सबसे ज़्यादा कराया तो सरबत करीम अंसारी ने अपनी योजना में कराया। पिछली जो पहले योजना थी सरकार की, इन्होंने कराया। तो अब सब जनता ये कह रही कि हमें विकास पुरुष चाहिए, ना कि बांटने वाला।
विकास पुरुष चाहिए और लोगों को बांटने वाला इंसान नहीं चाहिए, इनका कहना यह है। किसान नेता हमारे साथ मौजूद है, क्या नाम है आपका? अशोक जी। किसान यूनियन भी यहाँ कुछ आदमी किसान यूनियन के मिले समर्थन दे रहे हैं, क्या कहेंगे?
किसान यूनियन का समर्थन पूरा
अब तक तो सब जो जाट समाज के लोग थे, मंगलौर विधायक काजी निजामुद्दीन के साथ थे, ऐसा क्या दिखाई नहीं?
इसमें इन्होंने सारी खूबियाँ देखी। इन्होंने हमारे गांव का तो बहुत तगड़ा विकास करा और इलाके का भी करा। इसमें काजी निजामुद्दीन ने तो 5 साल विधायक रहा लिया, इस गांव में आकर भी देखा यहाँ क्या हो रहा क्या नहीं हो रहा।
मुद्दे क्या है यहाँ के?
मुद्दे यहाँ के जो थे, पहले तो इन्होंने सड़क बनवाई, अब जो जोड़ के लाओ धोरों के किनारे की दीवार टूटी पड़ी उन्होंने कह रहे हैं करवाएंगे ठीक। पहले इन्होंने सड़क बनवाई, गांव के भीतर के रास्ते बनवाए, स्कूल बनवाया और जो छोटे मोटे काम थे सारे में करवाए। काजी ने हाँ विधायक जी,
विधायक जी भी मौजूद है। विधायक जी, पूर्व विधायक हाजी सरवत करीम अंसारी जो बसपा से प्रत्याशी है वो मौजूद है। कितना खुश है समर्थन को देखकर?
देखिए, धन्यवाद आपका। जब युवा मेरे साथ, मेरे साथी मेरे साथ और मुझे समर्थन कर रहा है तो मुझे तो खुशी इस बात की हो गई होगी।
तो अपनी जीत के प्रति कितने आश्वस्त है?
ये तो जनता के ऊपर है, हर युवाओं के पास है।
बड़ा गांव है, करीब 4000 से ज़्यादा वोट है इस गांव में, आपको पूर्ण समर्थन मिल रहा है, इसे क्या कहेंगे? इस पर
मैं इनको बधाई देना चाहता हूँ कि इन्होंने मेरे में विश्वास जताया है और मुझ में जो है यकीन कर रहे हैं। आगे आने वाले उस वक्त का भी तो हो सकता है मैं इनकी कहीं ना कहीं परख पर खरा उतरने का काम करूँ। और जी
परख पर खरा उतरने का काम करेंगे। एक किसान जी और मौजूद है, क्या नाम है जी आपका?
चौधरी सुरेंद्र।
चौधरी साहब, क्या कहेंगे इस समर्थन को देखकर, क्यों समर्थन दिया गया है?
ये समर्थन का जहाँ तक सवाल है, जो वो पूर्व विधायक रहे हैं 5 साल तक उन्होंने तो क्षेत्र में कुछ कर दिया ही नहीं। दूसरी बात, जो हम अपने बच्चों को शिक्षा ग्रहण कराते हैं, वे 5 साल के कार्यकाल में मुझे ये बता दे कहीं उन्होंने कॉलेज बनवा, कोई मेडिकल कॉलेज बनवा हो, कोई हाई स्कूल बनवा हो, जूनियर हाई स्कूल बनवा हो, कोई डिग्री बनवा हो। इन्होंने 2-2 डिग्री कॉलेज देने का काम किया, CSC बनवाई इन्होंने। और दूसरी बात, उसका तो प्रत्यक्ष में प्रमाण की जरूरत नहीं है। जो छात्रवृत्ति घोटाला है उसमें उसका भाई 6 महीने जेल में रहा। वे तो यहाँ के युवाओं को चाहते ही नहीं है कि ये पढ़े लिखे, क्योंकि पढ़े लिखेंगे तो ये सवाल जवाब करेंगे।
छात्रवृत्ति घोटाला की बात की है, काजी निजामुद्दीन के छोटे भाई जो है उसमें जेल रहे हैं, इनका साफ तौर से कहना है।
हाँ छोटा भाई जेल में रहा था।
एक किसान और मौजूद है, क्या नाम है ताऊ जी आपका?
मेरा नाम रूप सिंह है।
रूपचंद जी, क्या कहेंगे?
हाँ,
भाई साहब का कहना है कि काजी निजामुद्दीन के छोटे भाई जो है वो भी जेल गए थे छात्रवृत्ति घोटाले में, क्या कहेंगे?
वो तो खुला खुला बेईमान ना था उसका, सबको पता। और ये तो हमारे जो विधायक जी हैं, ये सब के किसी का दुख में सुख में हर टाइम जनता के लारे रहे हैं। जो जनता जा इनके पास जाएगी उनका काम करें। हमें तो काम चाहिए, जनता को तो काम चाहिए। और
जनता को काम चाहिए। कुछ युवा साथी खिलाड़ी हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं, इनके पास ये पूर्व विधायक जो है वो आए हैं।
आ जाओ, हम बोल देंगे।
आप बताइए, आप क्या नाम है आपका?
रोबिन चौधरी।
आप अभी बहुत ज्यादा वो थे, थोड़ा भावुक थे, क्या क्या कहेंगे जी?
भाई साहब, जो वर्तमान के विधायक हैं निजामुद्दीन जी, उनके तो हर गांव में दो
बेटा दो चार तो आ जाओ, ऐसी क्या बात है।
पूरे को आ जाओ पीछे यार अजो जी।
आदमी, जनता काम करवाने जाओ उनको चले जाओ, उनसे पूछ लो। अगर जो आप ही जा रहे हैं, आप बताओ, आप आम आदमी तो आप नु थोड़ा ही मान लिया काम आपको मंगलोर जाना, आप खेड़े में पूछ का हो जाएगा, नु किस तरह होगा काम?
तो क्या इस बार कैसा विधायक चाहते हैं?
कभी आते हो हमें बताओ। इस बार हाजी सरबत करीम अंसारी जी को विधायक बनाया हटाएंगे, खुंटा काट दिया, पटने का नहीं किसी पर भी।
खुंटा काट दिया, पटने का नहीं किसी पे भी।
हाँ जी।
एक युवा साथी है, क्या नाम है आपका? अंकुर भाई, क्या कहेंगे? सरवत करीम जी आपके बीच आ रहे हैं,
नहीं, बहुत बढ़िया, हाँ फुल सपोर्ट है जी इनके साथ, युवा सारा हमारे गांव का तो।
आपका पूरा गांव समर्थन दे रहा है,
हाँ जी, युवा तो सारा साथ देगा जी।
धन्यवाद।
दीपू भाई समझ, बुजुर्गों का आशीर्वाद और युवाओं का साथ ला रहेगा जी, तन मन धन तक।
तो ये हमारे, हम थे खेड़ा जट गांव में, जहां पर कुछ बुजुर्ग लोग भी मिले, युवा साथी भी मिले, जिनका साफ तौर से कहना है कि इस बार हाजी सरवत करीम अंसारी ही मंगलौर के विधायक होंगे। अपने सहयोगी विनोद चौधरी के साथ मैं Mohammad Azeem, news world India, Haridwar, Manglaur.
फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिए News World India के साथ। धन्यवाद।